Hello everyone, welcome to YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग C Language का लेक्चर 11 स्टार्ट कर रहे हैं एंड आई होप आप लोगों ने इससे पहले के सभी लेक्चर्स देख लिए होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको नोट्स की इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जो नोट्स हैं वो आपको Telegram चैनल पर मिलेंगे एंड Telegram चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से जाकर सभी नोट्स को एक्सेस कर सकते हो। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग if and else statement को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं if else statement. ठीक है, इसे हम लोग control Statements भी बोलते हैं, also called control statement and use to perform different actions according to condition. हम कंडीशन के अकॉर्डिंग डिफरेंट एक्शन परफॉर्म करते हैं। if and else statement का यहाँ सिंटैक्स लिखा हुआ है। सबसे पहले हम इफ कीवर्ड यूज करते हैं, देन पैरेंथेसिस के अंदर कंडीशन लिखते हैं, फिर करली ब्रेसेस के अंदर हम लोग कोड लिखते हैं जो हम कंडीशन ट्रू होने के बाद एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं एंड यहाँ एल्स पार्ट भी है। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास करली ब्रेसेस, उसके अंदर वो कोड रहेगा जो हम लोग कंडीशन फॉल्स होने के बाद एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी हम कोड में भी देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। हम फ्लो चार्ट देख लेते हैं कि ये वर्क कैसे करता है। क्या हुआ, यहाँ से हमारा कोड स्टार्ट हो गया, उसके बाद हम लोग पहुंचे कहाँ पर, इफ कंडीशन, मीन्स यहाँ पर पहुंचे हम लोग। अब यहाँ से कंडीशन ट्रू होगी या फॉल्स होगी, ट्रू होगी कंडीशन तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, ये ट्रू होगी तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा इस साइड, एंड एग्जीक्यूट होने के बाद फिर जो स्टेटमेंट यहाँ लिखी होगी वो एग्जीक्यूट हो गया, हो जाएगी। अगर कंडीशन फॉल्स हो गई तो एल्स की बॉडी पर जो कोड लिखा हुआ है मीन्स ये वाला कोड वो एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद फिर ये उसके बाद वाले कोड एग्जीक्यूट होंगे। हम एक और फ्लो चार्ट होता है नेस्टेड if else का, ठीक है, उसको समझ लेते हैं, फिर एक साथ जाकर कोड करके देखेंगे। नेस्टेड if else में आपको दिख रहा होगा यहाँ एक इफ है, इसके अंदर फिर if else है, तो यही है हमारा nested if else, means if के अंदर और if else. फ्लो चार्ट समझते हैं हम लोग। यहाँ से कोड स्टार्ट हुआ और इफ की कंडीशन पर आ गया हमारा कोड। कंडीशन वन चेक किया, अगर कंडीशन वन ट्रू है तो यहाँ पर मीन्स अगर कंडीशन वन ट्रू हो गई यानी कंडीशन हमारी ट्रू हो गई तो ये इस पार्ट में जाएगा, अदरवाइज इसके बाद जो हमारा एल्स पार्ट होगा या फिर एक और इफ लिखा हो उसके पास जाएगा, देन उस कंडीशन को चेक करेगा। मान लेते हैं कि यहाँ पर एक और इफ लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर एक और इफ लिखा हुआ है। अब अगर कंडीशन ट्रू हो गई तो यहाँ पर जाएगा, फिर कंडीशन टू को चेक करेगा, मीन्स ये वाली कंडीशन चेक करेगा। अगर वो कंडीशन ट्रू हो गई हमारी तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट करेगा, मीन्स स्टेटमेंट वन जो है हमारी ये वाला पार्ट है हमारा, अदरवाइज एल्स पार्ट एग्जीक्यूट करेगा जो कि हमारा इफ के अंदर है, बाहर में जो इफ है हमारा उसके अंदर है, ये उससे एग्जीक्यूट करेगा जो कि हमारी स्टेटमेंट टू है। या मान लेते हैं हम लोग कि हमारी फर्स्ट कंडीशन वाली कंडीशन क्या होगी, फॉल्स हो गई, तो ये जाएगा अगली कंडीशन चेक करने, मीन्स वाले इफ के पास आ जाएगा वो, यहाँ पर कंडीशन चेक करेगा। अब ये वाली कंडीशन अगर ट्रू हो गई उसके अंदर जो कोड लिखा होगा उसे एग्जीक्यूट करेगा, अदरवाइज आगे कुछ एल्स लिखा हो तो उस एल्स को एग्जीक्यूट कर देगा। अब हम VS Code में चलकर इसका कोड लिख कर देखते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग VS Code में आ चुके हैं। अब यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, एक इंटीजर ए डिक्लेयर कर लेते हैं जिसकी वैल्यू हम लोग फोर दे देते हैं, और एक इंटीजर बी डिक्लेयर कर लेते हैं जिसकी वैल्यू फाइव दे देते हैं। अब यहाँ हम लोग if else लगाते हैं, ये हमारा सिंटेक्स हो गया। अब यह कंडीशन लिखना है हम लोग। देखो यहाँ पर हमने इफ के अंदर एक कंडीशन लिखी a is less than b, अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो प्रिंट हो जाएगा a is less than B, otherwise else अगर कंडीशन फॉल्स हो गई तो एल्स में चल जाएगा हमारा, प्रिंट हो जाएगा A is not less than B. Run करके देख क्या आता है हमारा answer, A is less than B. क्यों आ रहा है, ए, ए की वैल्यू क्या है हमारी फोर है एंड बी की वैल्यू फाइव। फोर जो होता है हमारा वो लेस होता है फाइव से, तो हमारी वाली कंडीशन ट्रू हो गई, तो वाली स्टेटमेंट हमारी प्रिंट हो गई। अब इसी को मैं क्या कर देता हूँ, A is greater than B कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर भी ग्रेटर देन कर देते हैं। अब रन करके देखते हैं, यहाँ पर भी A is less than B, क्योंकि मैंने यहाँ स्टेटमेंट चेंज कर दिया था। यहाँ पर हम लोग चेक करते हैं ए की वैल्यू क्या है, फोर है, बी की वैल्यू क्या है, फाइव है, तो फोर फाइव से बड़ा तो होता नहीं, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी हमारी, तो हमारी तो हमारी ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो गई, इसलिए वहाँ पर A is less than B print हो गया था। अब आप लोग को अगर यूज़ करना है तो आप सिंगल इफ भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर रन करेंगे कुछ भी प्रिंट नहीं होगा, हमारा कंडीशन फॉल्स है हमारी क्योंकि प्रिंट हो गया। सिंगल इफ भी यूज़ कर सकते हो आप, बट आप सिंगल एल्स यूज़ नहीं कर सकते। इसमें यहाँ एल्स लिखता हूँ, रन करके देखते हैं हम लोग क्या आउटपुट आता है हमारे पास। यहाँ पर एरर आ गई, एल्स विदाउट अ प्रीवियस इफ, यहाँ हमें एरर दे दिया कि हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। तो आप लोग सिंगल इफ यूज़ कर सकते हो बट सिंगल एल्स यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। क्या करते हैं हम लोग नेस्टेड if else क्या होता है वो देख लेते हैं। ये कंडीशन हमारी ट्रू है, ये वाली कंडीशन, ये कंडीशन भी ट्रू है, तो हमें प्रिंट क्या होके मिलेगा, कंडीशन इज ट्रू। रन करके देखते हैं, जो मैंने फ्लो चार्ट में समझा था उसके अकॉर्डिंग ये ट्रू है। और अब अगर हम लोग ऐसा लिख देते हैं तो क्या होता है, कंडीशन इज फॉल्स, सही बात है, हमारी कंडीशन फॉल्स हो गई, इसलिए हमारा एल्स पार्ट एग्जीक्यूट हुआ। तो ऐसा भी कर सकते हो, यहाँ पर हम एल्स इफ भी लगा सकते हैं या फिर आप इफ भी डायरेक्टली यूज कर सकते हो। ये कंडीशन हमारी फॉल्स हो गई, इस कंडीशन को हम लोग क्या करते हैं, फॉल्स कर देते हैं। अब रन करेंगे तो हमारा condition for next if print हो जाएगा, क्योंकि हमारी वाली कंडीशन क्या थी, ट्रू। आप इस इफ की जगह एल्स इफ भी यूज कर सकते हो, बट ये कंडीशन है, आप सिंगल एल्स इफ यूज नहीं कर सकते। जैसे मैं यहाँ से इसे रिमूव कर दूँ तो यहाँ पर एरर दिखा रहा है, ठीक है। रन करके देखते हैं, यहाँ पर बता रहा है else without a previous if, इसके पहले हमारे पास क्या होना चाहिए, एक इफ होना चाहिए कंपलसरीली। मीन्स आप सिंगल इफ यूज कर सकते हो बट सिंगल एल्स यूज नहीं कर सकते, सिंगल एल्स इफ यूज नहीं कर सकते। आप एक साथ बहुत सारे इफ भी यूज कर सकते हो, इस यूज करना है ऐसे बहुत सारे इफ यूज कर सकते हो। हम लोग एक प्रोग्राम बना के देखते हैं इवन और ऑड वाला। हम नंबर चेक करेंगे कि नंबर इवन है या ऑड है। हम लोग एक इंटीजर ए बना लेते हैं, यहाँ पर इनपुट लेंगे। यहाँ पर हम लोग ने क्या किए, हमने यूजर से बोले कि एक नंबर एंटर करने के लिए, और यहाँ पर हमने एक इनपुट ले लिए ए। अब उसकी वैल्यू हम यहाँ पर चेक करेंगे कि वो इवन है या ऑड है। अब वो कैसे चेक करेंगे, ये हमारे पास आया, मैंने आपको ऑपरेटर्स पढ़ाया हुआ है तो आपको यहाँ समझ में आ जाएगा मैं ये मॉडुलस ऑपरेटर क्यों लगा रहा हूँ। अब इसको अगर a modulus two equals to equals to zero करेंगे हम लोग, यहाँ कंडीशन चेक कर रहे हैं हम लोग कि जीरो के इक्वल है या नहीं। जीरो से इक्वल होगा मीन्स कम्प्लीटली डिविजिबल होगा। जब टू से कम्प्लीटली डिविजिबल है तो हम लोग यहाँ पर प्रिंट क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर प्रिंट करेंगे नंबर इज इवन, अदरवाइज हम लोग यहाँ पर प्रिंट करेंगे नंबर इज ऑड। रन करते हैं और चेक करते हैं हम लोग, एंटर अ नंबर, जैसे मैं यहाँ फाइव इनपुट दे रहा हूँ तो नंबर इज ऑड, यहाँ मैंने एट इनपुट दिया, नंबर इज इवन। तो इसके हेल्प से हम लोग बहुत सारे और प्रोग्राम बना सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा कि if and else statement हम लोग कैसे यूज करते हैं। ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट है नहीं इसमें, आप थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आ जाएंगे। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो please like the video, share with your friends and subscribe for more.